हेलो गाईज, वेलकम टू माई चानल, टूड़े वी स्ट्रडी अबाउट इंडिया पिपल एंडिको नामी बुक अफ क्लास टूल्द, चैप्टर एट, मैनुफाक्टरिंग इंडस्ट्रीज, आज के इस वीडियो में हम पार्ट टू पढ़ेंगे, पार्ट वान हमने पिछ पहले से चलता रहा है, और यह बहुत ही पूरा ना इंडस्ट्री है हमारे इंडिया का, तो पहले हम देखेंगे, कि जो टेकनोलोजी है वो तो डेवलाप्ट हुई नहीं थी, तो यह काम कैसे करता होगा, कैसे चलता होगा यह इंडस्ट्री, तो पहले जो है चर्खे का हो दो मुंबई में में लगा गया, तो मक्न कहने से समझ में आ रहा है कि में पांटिस रम्पार्टान आसे का, लेसे ता और ने पांग तो जब इंडिया और पांटिस्टानन आच और लग हुआ था 130 है यहां पर लगा जाते थे तो वह एरिया क्या होगा वह भी बट गया तो पाकिस्तान में ज्यादा हो गया और हमारे इंडिया में यह एक एरिया जो है वह कम पढ़ गया आगे हम देखें कि cotton textile industry इंडिया इंडिया इंट इंट वी डिवाइड इंट्व सेक्टर्स दौ और अर्गनाइज सेक्टर और अर्गनाइज सेक्टर में जो हमारे यह मशिन का यूज होता है इसमें ठीक है और जो अर्गनाइज सेक्टर है यहां पे हैंड लूम्स और पाव नाष्ड इंडिया में ठुटी इंडिया के कपड़ पहनें थीक है तो हम देखेंगे जो काटन जब से मारा देश आजाद हुआ है तो 1947 के बाद ठीक है तो 1947 के बाद जो क्लॉथ का प्रोडेक्शन है वह क्या हो गया कॉटन क्लॉथ का इंग्रेज्ट हो गया हमारे इंडिया में मतलब की डेवलप्मेंट होने लगा ठीक है अब आगे देखेंगे हम सुगर इंडस्ट्री पोंगे इंडस्ट्री क्या है तो सुगर इंडस्ट्री इन्टा कब्रोडेघ्रुबस्ट इंडस्ट्री कौंट्री इस अर् अग्रिकिलूचर प कर सकेकते प्रोडेवियुम्स प्रडियूसर थे सुगर कैन का ठीक है क्या सुगर ऑं你说 पेर्षरोंट और पर्सट आफ तोल स निल्गा जाता है मतलब किसी एक सीजन में लगाया जाता है तो जिस टाम सब्सक्राइब फिर नहीं चलती ऊहरा सुगर इंडस्टी में लगाया जाता है अब हम वह देखेंगे लॉकेस्टों ऐफ दॉगर इन यह लोकेटेव निल प्रोडूसिंग इजन महारा स्वाण नीद सुगर का जो सुगर के जहां पर प्रोडूश होता है उस रिजन में यह लगाया जाता और माहरास्टर के लीडिंग प्रोडूशर है सुगर का पूरी कंट्री में उतरपर्देश तमिल नाडू करनाड़ का अंध्र परदेश तेलागना विहार पंजाब हर्याना अध्यपरदेश और गुजरात स्टेट्स प्रोड्यूस करते हैं महरास्ट्र के हलावा ठीक है आगे हम देखेंगे पैट्रोकामिकल इंडस्ट्री यह होता क्या है इसमें तो पैट्रोकामिकल्स मतलब दोनों को मिक्स करके कुछ बनाया जाता है कुछ नहीं मतलब बहुत सारे बना जाते हैं त्टिक है आप हम इसके बारे में देखेंगे ग्रोइंग बेरी फॉस्त इन इंडिया वराइटी ओफ प्रोडुक्ट्स come under this category of industry और बहुत सारे प्रोड़क्स इस काटेग्री में आते हैं आगे हम देखेंगे इसके इंडियन पेट्रोगामिकल कोर्परेशन लिमिटेड पेट्रोफाइल्स कोपरेटिव लिमिटेड्स सेंट्रल इंस्टिट्टीट ऑफ प्लास्टिक इंजिनियरिंग टेकनोलोजी तोफ विए अद्निस्ट्रेट्रिव कंट्रोल के अंडर में काम करते हैं और यह देख में क्या हो रहा है software का development हो रहा है जो हमारा इंडियन टेक्नोलोजी है ठीक है वो क्या कर रही है डेवलाप कर रही है liberalization, privatization, globalization and industrial development in India the industrial policy has been liberalized to attract private investor both domestic and multinational तुछ हमारा industrial policy हमारे इंडिया का वो क्या कर रही है attract कर रही है जो हमारे private investors हैं जिनकी private company है या फिर जो privately invest करते हैं किसी भी company में उन लोगों क्या कर रही है attract कर रही है या फिर जो multinational company है वो भी attract कर रही है ठीक है आगे हम देखेंगे new sectors are like mining, telecommunication, highway construction and management have been thrown open to private companies तो जो ये mining है, telecommunication, highway construction और management ठीक है ये सारे जो sectors है ये क्या कर रही है private companies को दी जा रही है मतलब private companies को इसको चला सकती है ये सारे चीजों को manage कर सकती है globalization means integrating the economy of the economy with the world economy under this process goods and services along with capital labor and resources can move freely from one to another nation ठीक है one nation से another nation जो globalization है हमारा इसमें क्या होता है कि जो economy है पूरे वर्ड का जो economy है उससे इंट्रक्ट करती है हमारी country की economy और जो हमारे गूड्स है और जो हमारे लेबर से सर्विसें वो एक कंट्री से दूसरे कंट्री तक आराम से जा सकते हैं यहां पर जादा मात्रा में बैठाई गई है अब आगे देखेंगे माइन माइनर इंडस्ट्रियल डिजन यहां पर क्या है कम मात्रा में यहां पर कम है इंडस्ट्रिस ठीक है यहां पर हो गया अम्बाला, अम्रिचर, सहारनपूर, मुजफरपूर, भिजनोर, इंदोर, देवास, उजन, जैपूर, अजमेर, कोलापूर, साउथ कर्नड, नॉर्दन, मारबार, मिडिल, मालबार, अदिला, निजामाबबाद, अलाहाबाद, वारनश्री, मिर्जापूर, भोजपूर, मु गोरखपूर, अलिगट, कोटा, पुर्णिया, जबलपूर और बरेली, यह सब क्या हैं, जहां पे इंडस्ट्री लगाए गया हैं, बहुत ज्यादा मात्रा में, यह सब तो हमारे रिजन थे, मतलब कि यहां से लेकर के यहां तक हैं, इंडस्ट्री और यह सब डिस्ट्रिक लुक्स हैं, तो यह चैप्टर हमारे यहीः पर खतम होता है, गाईज, थाइंक्यू सो मच, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक किजएगा और चैनल को सब्सक्राइब किजएगा, ताकि आपको आगे की वीडियो मिल सक so thank you so much best of luck